हाई फ्रेंड्स नमस्कार दोस्तों आप देखना पॉल्टी मेनेजमेंट इड़ पॉल्टी की जानकारी चैनल और मैं हूँ आपका दोस्त अजेट हाकुर्ट साथियो वीडियो चालू करें उससे पहले रिग्वेश्ट देगी अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बैल आइकन को दबाएं घंटी को जिससे जो भी जानकारी हम डाले उसका नौटिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे और आप वीडियो का लाब उठा सकें साथियों आप देख सकते हैं कि यह हमारे पॉल्टी फार्म में चिक्स आये हैं और अभी अभी हमने चिक्स को पूरा पेपर पे निकाला है यह देखिए और निकालने के बाद में हमने इसको जो है पहले से पानी लगा इसमें जैसे कि हमने बताया आपको सार्गो फ्राइल डिया था या आप गुल्बी दे सकते हैं और इसके बाद में हमने रेष्टिकल दिया था और आपका भी कॉमप्लेक्स दिया है और इसके बाद में हमने अभी जो है इसको चूजे को पूरे को यहाँ पेपर पे छोड़ा है और छोड़ने के बाद में पानी लगाया है दाना अभी नहीं दिया है दाना आपको अभी नहीं देना है आपको भी दाना तीन से चार गंटे बाद देना है और अभी जितना हो सकता है उतना चूजे को दोड़ाएं और ब्रूडिंग की बैस्ता रखें पर्दे को बंद रखें पर्दा ना खोले अगर आपका फार्म लंबा है तो इस तरह से पार्टिशन बना ले दोस्तों ये देखिए कितना बढ़िया चूजा है आपके पहले दिन के जो मैनेजमेंट है बहुत खास होता है पॉल्ट्री में क्योंकि बच्चे का ग्रोथ इसी पही हाशने दिपेंट करता है पर इसले देखिए कितना बढ़िया चूजा एंधे एसको बुलाओंगा आप इसी तरह से इसको बुलाते रहीएगा देखिए कितना पूरा के पूरा चूजा दोड़ के मेरे पेरों में आ गया है सातियों आप इसी तरह से आप इसको इखटा ना होने दे और दोडाते रहें दोडाने से क्या होगा कि ये भागेगा भाग भाग कर ये जो तुस्क चूजा उसमें तंदुरुस्ती आता है और जब योग गलता है तो बच्चा एक्टिव होता है हमारा ठीक है और मॉडिलिटी नहीं होती है तो अभी हमें इसको चार घंटे बाद पेपर पे दाना देना है और पानी साप करने का दवाई अभी हमने नहीं दिया है दू-तिन दिन बाद देंगे देखिये कितना बढ़िया चूजा है गुलाव इसको उदर हाँ हां पाल जाकर गेट करते बाहर कुद चुका दा इस तरह से इसको दोडाते रही है सांतियों ऑना ज़ीहां ध्यान रहें कि हमारा चूजा एकटा ना हो पाए एक दूसरों को ऊपर ना चड़े पर्दे हमारे बंद रहें पॉडिसन में बंद रहें साम के साइब या तो आप इसको बॉक्स में भरें या बुरूडिंग कर दें ठीक है चार से पांच घंटे बाद हमें दाना देना है अभी हमें इस्टेजबेल रेश्टिकेल सारगो फ्राइल और बी कॉंप्लेक्स दिया है सबका डोज हमने बता दिया था आपको 400 ग्राम हमने चार ढक्कन रेश्टिकेल दिया था सो लिटर पानी में 4000 कूजे पर इसके बाद में हमने 200 ग्राम सारगो फ्राइल दिया था 400 ग्राम 200 ग्राम हमने 2 ग्राम एक ग्राम पर दो लिटर पानी पर हमने रेश्टिकेल एंटिवाइटिक दिया था और इसके बाद में हमने 400 ग्राम स्टेजबेल दिया है दोस्तों पानी में और 400 ग्राम में हमने बी कॉंपलेक्स दिया है यही मेडिशिन हमें सेम कल चलानी है यही पर्सू चलानी है और कुछ हम जो है इसमें मीठा सोटा बगरा बला देंगे इसी तरह हम डेली का अपडेट आपको देते रहेंगे दिन प्रती दिन का अगर वीडियो पसंद अपने परको भी तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करके हमें बताएं नमस्कार जैंड जै भारत अगर फ़्राइबग।